Hello everyone, welcome my YouTube channel. तो यहाँ पर हम बनाएंगे इस प्रकार की ड्रेस। तो यहाँ पर ये ड्रेस किसी की बनने आई है, यहाँ पर ये उनने यहाँ पर सैंपल भेजा है। तो हमें इस प्रकार की यहाँ बनाना है, कपड़ा है ये। इसकी लेंथ है इकतीस इंच और चेस्ट है अड़तीस इंच, कमर है छत्तीस इंच। इसी नाप से हम कटिंग करेंगे। इसका यहाँ पर हम लेंगे इससे नाप, ठीक है। और जो भी आपका नाप हो तो यहाँ पर आपको उसका नाप लेके और उसका फोर भाग करके यहाँ पर कर देना है। यहाँ पर है सात इंच। तो हम इस तरीके से यहाँ पर सबसे पहले ऊपर लगाएंगे एक निशान सीधा करने के लिए, ठीक है। उसके बाद इसकी जो लेंथ है वो सात इंच है, आधा इंच का हमने मार्जिन छोड़ दिया है और सात इंच रख के नीचे आधा इंच का मार्जिन छोड़ देंगे। यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे, एक आगे लगा लेंगे बढ़ा के, जिससे हमारा निशान सीधा लग सके। मैंने यहाँ पर वीडियो में पूरा डिटेल से बताया है, उम्मीद करता हूँ कि आपकी समझ में ज़रूर आएगा। अगर आपको समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैं रखूँगा इसका ऊपर का फोर भाग करके जो भी चेस्ट का है, ठीक है। तो हमने यहाँ फोर भाग कर लिया है और यहाँ पर जो नीचे का है जो इसका कमर का साइज़, तो वो भी आप फोर भाग फोर भाग करके रख लें। और एक ये एक इंच का हमने प्लेट का दिया है और डेढ़ डेढ़ इंच का दिया है मार्जिन, ठीक। तो इस तरह से लगाएंगे निशान और दूसरा एक्स्ट्रा जो हमारा कपड़ा है उसका निशान लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद में हमें यहाँ पर इसका इस तरीके से हल्का सा नीचे को एक चोंच बना के और यहाँ पर कटिंग करना है और इस प्रकार ये एक्स्ट्रा मार्जिन है, ठीक है। यहाँ से कटिंग करना है और इस प्रकार आपका जो भी नीचे का साइज़ हो यहाँ का, और उसमें से आधा आधा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ज़रूर देना है, ठीक है। यहाँ पर सात इंच है तो मैंने यहाँ पर आठ इंच लिया है। उसके बाद में यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसका बैक पार्ट कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले लगाएंगे यहाँ पर हम प्लेट का निशान तीन इंच पे और इसको सीधा करेंगे और इसकी जो लेंथ लेंगे ना प्लेट की, वो लेंगे हम साढ़े तीन इंच। तो हम यहाँ पर साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगा देंगे। इस प्रकार निशान लगाने के बाद यहाँ पर लगाएंगे एक कट और इसके पीछे की साइड में भी हम इस तरह से प्लेट की लंबाई का निशान लगाएंगे इस प्रकार, ठीक है। अब हमें सेम तरीके से बैक पार्ट कटिंग करना है। तो ये यहाँ पर हमने पीछे इसकी जो जॉर्जेट है ना, इसका कपड़ा है जो, इसी का हमने यहाँ पर बैक पार्ट कटिंग करना है। तो इसी प्रकार इसको हम सीधा करेंगे, ठीक है। आगे हमने चोंच दी है नेक की साइड में और ये बैक को हम बिल्कुल सीधा कटिंग करेंगे यहाँ से। तो ये हमारा हो गया ऊपर का टॉप पार्ट। यहाँ लगाएंगे कट, एक कट यहाँ लगाएंगे, प्लेट की जगह कट लगाएंगे। अब इसकी हमें लाइनिंग कटिंग करना है, यानी अस्तर। तो इसका ये अस्तर हमने बिछा लिया है यहाँ पर। अस्तर बिछाने के बाद में इसको भी हम बिल्कुल सीधा सीधा कटिंग करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर बिल्कुल सीधा सीधा कटिंग करेंगे, इसकी बराबर ही कटिंग करना है आपको। यहाँ पर भी कट लगा लेंगे, एक और कटिंग करना है पीछे, क्योंकि हमें डबल चाहिए होगा, तो इसको रखेंगे और कटिंग कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमारे चार पीस हो गए, बैक, फ्रंट और उस दोनों के अस्तर यानी लाइनिंग, ठीक है। तो ये हम उठा के एक तरफ रख देते हैं। उसके बाद में हमारे जो नीचे की घेरी है यहाँ पर हम नापेंगे इस प्रकार। तो यहाँ पर जो इसकी लेंथ है ना वो है यहाँ पर साढ़े तेरह इंच, ठीक है। तो हम इसको नीचे है छः इंच एक्स्ट्रा, यानी कि इसकी फ्रिल साढ़े तेरह इंच। अब यहाँ पर जो हम निशान लगाएंगे ना वो लगाएंगे साढ़े चौदह इंच पे। इस यहाँ पर जो हम निशान लगाएंगे वो लगाएंगे साढ़े चौदह इंच पे, ठीक है, इस प्रकार। और साढ़े चौदह इंच पे यहाँ लगा लेंगे और इसको बिल्कुल सीधा कर लेंगे, ठीक है। और इसकी कर लेते हैं कटिंग। इसको पूरा कटिंग करने के बाद अब हमें इसका दूसरा पार्ट्स कटिंग करना है, यानी कि जॉर्जेट का पीछे का प्लेन, ठीक है। तो हम इसको इस तरीके से यहाँ पर इसका एक पार्ट्स और कटिंग करेंगे। इसको रखना है और कटिंग कर लेना है। सही तरीके से बिछा लेंगे, आड़ा टेढ़ा ना हो बिल्कुल भी कपड़ा। तो इस प्रकार यहाँ पर हम इसको बिछा के और इसकी बराबरी कटिंग करेंगे बिल्कुल। यहाँ पर इसको पूरा कटिंग कर लिया है। वीडियो आपको अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको और किस चीज़ की वीडियो चाहिए। तो मैंने यहाँ पर इसका ये ऊपर की जो फ्रिल थी ना नीचे की घेरी की, वो मैंने कटिंग कर दी है। अब उसके नीचे जो कटिंग करेंगे ना वो इससे छः इंच एक्स्ट्रा करेंगे मार्जिन छोड़ के, यानी कि हमें साढ़े छः इंच इससे और एक्स्ट्रा कटिंग करना है जो हम इसके नीचे जाएगी फ्रिल। तो इस तरीके से यहाँ बिछा लेंगे सही करके। बिछाने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको सही तरीके से बिछाना है, आगे पीछे ना हो इसके पल्ले। तो यहाँ पर ये इसके ऊपर बिछा लेंगे इस प्रकार, क्योंकि ये ऊपर वाली फ्रिल है इसकी घेरी और जो इसके नीचे वाली है वो यहाँ पर हम कटिंग करने वाले हैं। तो इससे हमें छः इंच एक्स्ट्रा कटिंग करना है नीचे से, ठीक है। और आधा इंच का ले लेंगे मार्जिन, आप पौन इंच का एक इंच का भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर है हमारी ये टोटल साढ़े इक्कीस इंच हो गई इस प्रकार। अब इसको हम सीधा निशान लगा के और कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से किसी स्केल से निशान लगा लें या इंची टेप रख के भी लगा सकते हैं। उसके बाद में हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों हमारी ये सामने की फ्रिल हो गई है। अब हमें एक फ्रिल और कटिंग करना है इसी के नाप की। तो हम आ गए यहाँ मशीन पे और इसको करते हैं अब इसकी स्टिचिंग। तो सबसे पहले उठाएंगे हम यहाँ पर ये इसकी लाइनिंग, ठीक है, और यह है सामने का पार्ट यानी कि आगे का, ठीक है। तो इस प्रकार हम इसको बिछा लेंगे। ये यहाँ पर देखो हल्का सा हमने ढाल लिया आगे को, ठीक है, नेक के पास। तो यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे, सीधी इस तरह सिलाई लगा लेना है।
सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम जो इसका एक कट लगाएंगे, ठीक है, और एक्स्ट्रा कपड़ा है ना जिसके लाइनिंग है, ये, ये हम कटिंग कर देंगे इस प्रकार। अब इसको हम पलट लेंगे और पलट के यहाँ पर नाखून लगा लेंगे, जिससे क्या नाम है यहाँ पर ज़्यादा झोल वगैरह ना आए। और ऊपर से लगा देंगे किनार की सिलाई, इस तरह से संभाल लेंगे, कपड़ा निकालेंगे अंदर से इस प्रकार और किनार की सिलाई लगा देंगे। पूरे पे इसी तरह हमें सिलाई लगा देना है। इसमें हल्की सी नीचे को मतलब एक ढाल बना हुआ है नेक का, तो वैसे ही हमने यहाँ पर कटिंग की है। अब सिलाई लगाने के बाद में इसके यहाँ पर ये सिलाई लगाना है चारों तरफ, ठीक है, जिससे हमारे यहाँ पर लाइनिंग रुक जाए। यहाँ पर सीधी सीधी सिलाई लगाएंगे और सिलाई लगाने के बाद अब हमें यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कटिंग कर लेंगे। अब कटिंग करने के बाद यहाँ पर हमें जो इसकी जो इस सामने डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ लगा लेंगे एक निशान, इस तरह कट लगा देंगे और अपना यहाँ पर भी मिला लेंगे सही करके।
कर देगी।
और इस साइडों का जो मार्जिन है ना एक्स्ट्रा, यहाँ पर भी कट लगा लेंगे इस तरह। और कट लगाने के बाद अब हमें डालना है यहाँ पर प्लेटें। तो दोस्तों हमने बैक पार्ट में भी अस्तर लगा दिया है, अब इसकी प्लेट डाल लेंगे। ये वाली प्लेट है ना, इसके लगा लेंगे निशान साढ़े तीन इंच के। फिर इसके पीछे की साइड में भी निशान लगाएंगे इस तरह। और अब यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे, आधा इंच का मार्जिन देते हुए यहाँ प्लेट डाल लेंगे इस प्रकार। अब यहाँ पर भी एक प्लेट डाल लेना है। तो हमने यहाँ पर दोनों प्लेट डाल ली हैं। इसी प्रकार हमें अपने बैक पार्ट वाले में भी प्लेट डाल लेना है। तो हम इसमें प्लेट डाल लेंगे। तो हमारे यहाँ पर भी प्लेट पड़ चुकी हैं, ठीक है। अब हमें इसके ऊपर की वो बनाना है स्टेप। यहाँ आपने चौड़ाई ली है साढ़े तीन इंच की, ठीक है। तो हमें यहाँ पर इस प्रकार फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद में इसकी जो लेस है ना वो इसके ऊपर ले लेंगे इस प्रकार, जिससे यहाँ पर हमारी स्टेप बन जाएगी ऊपर की। जो सैंपल था ना इनने हमें दिया था, उससे हमें चौड़ी स्टेप बनाना है, क्योंकि वो उनने कस्टमर ने बोला था कि इससे चौड़ी बनाना है, ठीक है। तो हम उससे चौड़ी बना रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि वो एक इंच की थी और यह है कम से कम सवा इंच की मेरे आइडिया से। तो हमने यहाँ पर ये सिलाई लगा के इसकी एक बद्दी तैयार कर ली है।
अब इसकी किनारों पर भी सिलाई लगाना है। अब हम इसके दूसरी साइड में भी सिलाई लगा देंगे इस तरफ। तो हमने यहाँ पर ये वाली स्टेप भी तैयार कर ली है। अब हमें इसी तरह सेम तरीके से अपनी दूसरी स्टेप भी तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने दोनों तैयार कर ली हैं। यहाँ पर है साढ़े ग्यारह इंच और जो तैयार चाहिए वो चाहिए साढ़े दस इंच की, आधा आधा इंच जाएगा इसमें मार्जिन। तो यहाँ बीच सेंटर में लगाएंगे एक निशान इस तरह। निशान लगाने के बाद में इसके नेक का जो फैलाव रखेंगे वो रखेंगे हम छः इंच, तो तीन इंच का निशान लगाएंगे यहाँ पर इस तरह, और यहाँ लगाएंगे छः इंच पे, ये यहाँ पर इस तरह, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल बीच सेंटर में आ गया, फिर भी चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखो इस तरह मिलाएंगे इसकी नोक, और यहाँ पर तीन इंच पे है ये देखो, और यहाँ पर हम सही करके लगा देना है इस प्रकार। अब यहाँ पर जो निशान है वो कम चमक रहा है तो यहाँ पर भी हम दोबारा लगाएंगे, ठीक है। और जो हमारी ये बद्दी हैं वो हमने साढ़े ग्यारह इंच के लिए हैं, साढ़े दस इंच हमें चाहिए कंप्लीट, क्योंकि आधा आधा इंच का जाएगा मार्जिन। इस तरह हम यहाँ पर पक्की करके लगा देंगे और दूसरी बद्दी यहाँ लगा लेंगे इस प्रकार। खूब मजबूत लगाना है बद्दी के, ध्यान रखें आप। तो यहाँ पर हमने लगा दी हैं। अब हम अपने बैक पार्ट में यहाँ पर इसे निशान लगाएंगे और इस तरह रख के, और यहाँ पर हम इन बद्दियों की जगह भी निशान लगा लेंगे। जो बैक पार्ट है हमारा बिल्कुल सीधा है, आगे के पार्ट में हल्की सी घोंच है, आप देखते होंगे। इस प्रकार रखेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे। सिलाई आपको यहाँ पर मजबूत लगाना है, इस चीज़ का ख़ास तौर से ध्यान रखें। तो यहाँ पर हम इसको भी लगा देंगे, ठीक है। इसको लगाने के बाद हमारे यहाँ पर ये हो चुकी है तैयार। अब हम इसके नीचे की घेरी को तैयार करेंगे, ठीक है। ये हमारा ऊपर का टॉप पार्ट हो चुका है कंप्लीट, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमारी देखो ये नीचे की ये घेरी है, ये छोटी है, ठीक है। इस तरह फोल्ड करेंगे और ये यहाँ पर बड़ी है छः इंच एक्स्ट्रा, तो यहाँ पर भी इसको फोल्ड कर देंगे और ये यहाँ पर प्लेटें डाल लेंगे इस प्रकार, इस तरह प्लेट डाल लेंगे। अब हम अपने मशीन पे आएँ और यहाँ पर हम आधा इंच इसको फोल्ड कर देंगे। सबसे पहले ये ऊपर का है तो हम इसको फोल्ड करेंगे इस प्रकार, पूरी सिलाई लगाएंगे, ठीक है। सिलाई इस प्रकार आप लगाते चले जाएं बिल्कुल सीधी करके।
आप चाहें तो यहाँ पर लेस वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर आप क्या नाम है, पीको भी कर सकते हैं, मगर मैं फ़िलहाल यहाँ पर जैसा सैंपल आया था सेम तरीके से बनाऊँगा। तो इसको भी हम इसी प्रकार फोल्ड कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर दोनों फोल्ड कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको इस पे बिछा लेंगे इस तरह, और यहाँ पर हम इसको सिलाई लगा के इसमें एक दूसरे में अटैच कर लेंगे। पूरी सिलाई लगाएंगे मिला के। तो यहाँ पर हमारा ये लगभग पूरी सिलाई लग चुकी है। अगर आपका यहाँ कपड़ा आगा दोहरा होता हो, आगे पीछे छोटा बड़ा, तो आप इसको यहाँ पर इसको मिला के और कटिंग कर देंगे बात को। तो यहाँ पर हमारा ये अटैच हो चुका है। नीचे देखिए हमारे यहाँ पर साढ़े छः इंच है अब भी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब प्लेट डालेंगे, ठीक है, इस प्रकार। आपका जितना भी यहाँ पर घेर हो उसी हिसाब से प्लेटें डालें। अगर आपकी अरस कम है तो कम प्लेटें लें, आपकी अरस ज़्यादा है कपड़े की तो आप, आप प्लेटें उसी हिसाब से डालें। तो मैं यहाँ पर नॉर्मल प्लेट डाल रहा हूँ, करीब कम से कम पौन इंच गहरी। तो आप यहाँ पर आप अपनी घेरी के हिसाब से डाल सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर पूरी प्लेटें आप डाल लेंगे। तो आप यहाँ पर इस प्रकार, तो हमारी पूरी प्लेटें पड़ चुकी हैं। और प्लेट डलने के बाद में अब हमारा यहाँ पर तैयार हो चुका है। आप अपने सामने के बराबर नाप लेंगे तो यहाँ पर ये बिल्कुल बराबर है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पर क्या तो नीचे की घेरी हो गई है। अब हमें इसको इसमें अटैच करना है। तो इसमें अटैच किस प्रकार करेंगे मैं आपको बताता हूँ। इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर पूरी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मशीन पे आ गए हैं। अब यहाँ पर हम पूरी सिलाई इस प्रकार लगा देंगे। आप प्लेट डाल के चेक ज़रूर कर लें अपने इस ऊपर के टॉप पार्ट से कि बराबर है या नहीं। अगर छोटा बैठता है तो आप एक आध प्लेट कम कर सकते हैं, ठीक, खोल सकते हैं इसमें से। अगर आपका ये बड़ा है तो एक आध प्लेट एक्स्ट्रा कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपको इसके बराबर ही रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो हमारी यहाँ पर सिलाई लग चुकी है, इस पर कर लेंगे हम ओवरलॉक जिससे धागे वगैरह ना निकलें। तो यहाँ पर हमारा ये देखो बिल्कुल यहाँ पर फ्रिल जो भी हमारे नीचे की घेरी है वो यहाँ पर अटैच हो चुकी है। इसी प्रकार हम अपने पीछे की घेरी अटैच कर लेंगे यहाँ पर इसमें।
अब हमने यहाँ पर ये आगे पीछे घेरी अटैच कर ली है। अब हम यहाँ पर इसकी दो पीछे भी हो गई। अब यहाँ पर हम अपने इसकी साइडें बंद करेंगे, ये वाली साइड और ये वाली साइड, ठीक है, दोनों साइडें बंद कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लगाएंगे सबसे पहले आगे लेस, ठीक है, यहाँ पर हम लेस लगाएंगे तो इससे इसका लुक है वो और बेहतर हो जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर उल्टा सीधा देख लेंगे लेस में, तो यहाँ पर इस तरीके से लगा लेंगे। पहले हमने लेस के ऊपर वाले किनार पे सिलाई लगाई है और उसके बाद हम लगाएंगे इसके नीचे वाले किनार पे सिलाई, जिससे हमारी लेस उठे ना ऊपर को। अब यहाँ पर हम इसकी किनार पे लगा देंगे, ठीक है, इस प्रकार। इससे हमारी लेस पूरी जमी रहेगी। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज़ तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें अगर आपने नहीं किया है तो, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लेस लगा ली है। अब इसकी हम कर लेंगे साइडें बंद। तो इस तरह से हमने इसका निशान लगा लिए हैं, इसकी जो भी इसका मेजरमेंट था उसके हिसाब से आप पहले निशान लगा लें और उसके बाद यहाँ पर सिलाई लगाएं, जिससे फिटिंग में कोई कमी ना आए। इसको यहाँ पर जॉइंट से जॉइंट मिला देंगे इस प्रकार और पूरा नीचे तक इसको बंद कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी सिलाई हो चुकी है कंप्लीट। इस पे लगाएंगे हम डबल डबल सिलाई, ठीक है, मगर आपको यहाँ पर मैं सिंगल बता रहा हूँ, मैं बात को लगा दूंगा। और यहाँ पर धागे वगैरह सब कट कर लेंगे और इसकी ये वाली साइड भी बंद कर लेंगे। तो हमने इसकी दोनों साइडें कर ली हैं बंद। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये ड्रेस पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। आप देखें कितनी बेहतरीन लग रही है, ठीक है। जैसे देखो हमने यहाँ पर ये कितनी प्यारी ड्रेस बना ली है। देखो यह है इसका सैंपल जो अमेज़ोन से इनने मंगाया था और उसको देख के इनने ये सिलवाया है, ठीक है, कस्टमर ने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी सुंदर ड्रेस है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।